सिंधिया का एग्रेशन, शिवराज का कनेक्शन, क्या बढ़ेगा कांग्रेस का टेंशन?
कोई भी सरकार मेरे जनता के साथ वादा खिलाफी करे, कोई भी सरकार मेरे जनता के साथ अन्याय करे, कोई भी सरकार सपना दिखाकर साकार करने के बजाय अपने पॉकेट को भरे, तो ये आपका सेवक और आपका योद्धा जमीन पर उतर के या तो उनको धूल चटा देगा या अपने आप समाप्त हो जाएगा।
शिवपुरी में Jyotiraditya Scindia कांग्रेस पर जमकर बरसे। चुनाव से पहले सिंधिया की ये हुंकार कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए काफी है। सिंधिया ने 2018 के चुनाव का जिक्र करते हुए कांग्रेस को कड़ा संदेश देने की कोशिश की। उन्होंने ये मैसेज दिया कि आगामी विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का मुकाबला शिवराज और सिंधिया की जोड़ी से होगा और बीजेपी भी सिंधिया के एग्रेशन और सीएम शिवराज के जनता से कनेक्शन का फायदा चुनाव में लेती दिखेगी।
हम पद के भूखे नहीं, पर कोई अपमान करे मेरी जनता का तो मैं जमीन पर आ गया। मैंने कहा, जैसे वाजपेयी जी कहते थे ना, या तो आर।
ये तो तय है कि इस बार सिंधिया ग्वालियर चंबल के साथ प्रदेश के अन्य अंचलों में भी बीजेपी के पक्ष में माहौल बनाते दिखेंगे और इस दौरान उनके तेवर भी कुछ ऐसे ही रहने वाले हैं। हालांकि कांग्रेस ने सिंधिया के बहाने बीजेपी को निशाने पर ले लिया है।
देखिए, Jyotiraditya Scindia जी ने जिस तरह से कांग्रेस पार्टी से गद्दारी कर कर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई और इस बात का उन्हें अच्छी तरह एहसास हो गया है कि ग्वालियर चंबल संभाग जहां से वो आते हैं वहां की जनता ने उनको पूरी तरह से नकार दिया है। जिस तरह से वहां के दो महापौर हमारे जीते, डायरेक्ट इलेक्शन में जीते, उनको एहसास है कि वहां से इस बार सबसे बुरी गत अगर भारतीय जनता पार्टी की हो रही है तो वो ग्वालियर चंबल संभाग से होने वाली है। तो वो अपनी स्थिति अभी से बनाना चाहते हैं।
Jyotiraditya Scindia की पहचान जननेता की है। 2018 में कांग्रेस का वनवास खत्म करवाने में सिंधिया की अहम भूमिका रही थी। हालांकि 2020 में जब उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की तो कांग्रेस को सत्ता गंवानी पड़ी। अब 2023 के विधानसभा चुनाव नजदीक है। ऐसे में बीजेपी सिंधिया के एग्रेशन और शिवराज के कनेक्शन के जरिए कांग्रेस को पटखनी देने की तैयारी में है। हालांकि कांग्रेस सीएम शिवराज सिंह के साथ सिंधिया से भी मुकाबला करने की क्या रणनीति अपनाती है, ये देखना होगा।
सवाल नंबर 1, क्या सिंधिया का एग्रेशन और शिवराज का कनेक्शन कांग्रेस पर भारी पड़ेगा? सवाल नंबर 2, सिंधिया और शिवराज से टक्कर लेने के लिए कांग्रेस के पास क्या रणनीति है? सवाल नंबर 3, क्या बीजेपी ने सिंधिया और शिवराज के लिए कोई खास प्लान तैयार किया है?
नमस्कार, मैं हूं शरद द्विवेदी और आज का हमारा मुद्दा है सिंधिया का एग्रेशन, शिवराज का कनेक्शन। तो अब की बार जो स्लोगन होगा 2023 में कि आगे बढ़ो शिवराज, तुम्हारे पीछे है महाराज, ये स्लोगन हो। अरे साहब, मैंने ठीक ठाक बना लिया स्लोगन तो, क्योंकि पिछली बार था माफ करो महाराज हमारा नेता शिवराज, तो अब आगे बढ़ो शिवराज, तुम्हारे पीछे है महाराज। और ये वाकई एक अच्छी जोड़ी है। आप कह सकते हैं कि शिवराज जी अपने पब्लिक कनेक्शन की वजह से कहीं वो मामा हैं, कहीं वो भाई हैं, कहीं एक संवेदनशील राजनेता का चेहरा है, और ठीक उसके पीछे जिस अंदाज में आपने अभी गरजते हुए Jyotiraditya Scindia को सुना कि जनता जब चाहती है तब सिंधिया घराने का ये प्रतिनिधि पीछे नहीं हटता है। राजनीति में और भारतीय राजनीति में इस तरह की गर्जना, तर्जना, भावभंगिमा का अपना महत्व है। याद करिए अटल जी को, उनकी आंखों का वो मुन्ना, सरकारें आएंगी जाएंगी, लोगों पर इसका बड़ा असर आता है। फायरी जो स्पीचेस होते हैं, चाहे आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देखिए, उनका एक अपना खास अंदाज है, रुकते हैं, पॉज देते हैं, ठहरते हैं। तो राजनीति में वक्तृत्व, व्यक्तित्व और आपकी लिगेसी, कम से कम भारतीय राजनीति में इन तीनों का बड़ा महत्व है। और इसी के साथ जहां एक तरफ शिवराज अपने पब्लिक कनेक्शन के साथ हैं, तो अपने एक्शन के साथ पीछे खड़े हैं Jyotiraditya Scindia जी। और उन्होंने ये संकेत दिया है कि वो कांग्रेस पर जमकर बरसने वाले हैं, लेकिन कांग्रेस भी पीछे नहीं है। कांग्रेस जानती है कि इस चुनाव में बीजेपी किस फार्मूले के साथ उसके सामने खड़ी होगी। शिवराज जी होंगे, Jyotiraditya Scindia होंगे और डबल इंजन की सरकार के नरेंद्र मोदी जी जो मुखिया हैं केंद्र की सरकार के, वो भी होंगे। तो उसने भी अपनी एक बड़ी मजबूत और बड़ी मुफीद एक तैयारी की है। इसीलिए 2023 का इलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होगा। जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मिल लीजिए। भोपाल स्टूडियो में मेरे साथ हैं अवनीश बुंदेला जी, युवा नेता और प्रवक्ता हैं कांग्रेस के, उनका बहुत स्वागत करता हूं। दिव्या गुप्ता जी हैं, प्रवक्ता बीजेपी की, सीनियर लीडर, सौम्य शालीन, बहुत स्वागत करता हूं। उनकी भी लिगेसी रही है पढ़ने लिखने की, और उनके पिताजी को मैं जब भी याद करता हूं तो श्रद्धा से मन भर जाता है। बहुत ही दिव्य व्यक्तित्व के धनी, प्राध्यापक, लेखक, विचारक, उनको प्रणाम, स्वागत। चैतन्य भट्ट जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार, राजनीतिक विश्लेषक, उनका भी मैं बहुत स्वागत करता हूं। चैतन्य जी, आपकी टिप्पणी से हम आगे बढ़ते हैं।
तो इस बार का स्लोगन जैसा मैंने बैठे बैठे कुछ आशु कवि की तरह गढ़ डाला, अच्छा बुरा जैसा भी हो माफ़ कीजिएगा। बहरहाल किस तरह आप देखते हैं कि एक्शन में रहेंगे महाराज और पब्लिक कनेक्शन के साथ खड़े रहेंगे शिवराज, किस तरह की जोड़ी आपको दिखती है? और Jyotiraditya Scindia जी ने संकेत दे दिए हैं कि वो जम के इस बार बरसने वाले हैं कांग्रेस पर। जी जी।
देखिए शरद जी, <clears throat> जहाँ तक Jyotiraditya Scindia जी का सवाल है, निश्चित तौर पे उनको कांग्रेस की तरफ से उन पर बहुत आक्रमण होते रहे।
हम्म हम्म
आज ही आप digvijay sing जी का बयान सुनने के हमको टिकाऊ माल चाहिए, बिकाऊ माल नहीं चाहिए।
जी जी
अभी आपके ही पैकेज में गद्दार भी बताया जा रहा था, तो जाहिर सी बात है कि वो उनका कहीं ना कहीं जवाब देंगे।
बिल्कुल। हम्म
शिवराज सिंह चौहान का निश्चित तौर पे जनता के साथ कनेक्शन बहुत तगड़ा है।
हम्म
पिछले 17 साल से मुख्यमंत्री हैं, तो निश्चित तौर पे जनता की जो नब्ज है वो पकड़ना जानते हैं।
हम्म हम्म
कहीं वो मामा बनते हैं, कहीं कुछ बनते हैं, तो उनका कनेक्शन निश्चित तौर पे जनता के साथ है।
हम्म
Jyotiraditya Scindia की जहाँ तक बात है तो मुझे लगता है कि उनको मध्य प्रदेश में अपने ग्वालियर चंबल संभाग में जो है वो ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि अभी हाल ही में जो नगर निगम के चुनाव हुए हैं उसमें उनको ग्वालियर तो उनका गढ़ माना जाता है और आरएसएस का भी गढ़ माना जाता है, मुरैना जी दोनों जगह महापौर जो है वो कांग्रेस के जीते हैं, तो कहीं ना कहीं उनकी स्थिति वहाँ पर कमज़ोर तो हुई है।
हम्म बिल्कुल, ग्वालियर मुरैना दोनों जगह जो है। जी जी। हम्म हम्म
दूसरी बात जो है कि भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं, जो पुराने खांटी कार्यकर्ता हैं, जो सिंधिया जी के समर्थकों के मंत्री बन जाने के कारण मंत्री नहीं बन पाए हैं, उनके अंदर भी कहीं ना कहीं एक टीस है कि इनके आयातित लोगों के कारण हमारी जो कुर्सी है वो छिन गई।
हम्म
तो वो भी एक मुद्दा है जो भारतीय जनता पार्टी को संभालना पड़ेगा।
हम्म
वैसे अनुशासन का डंडा तो भारतीय जनता पार्टी में अदृश्य रूप से सबके ऊपर चलता रहता है, इसलिए कोई सार्वजनिक रूप से बयान नहीं देता है, लेकिन अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं इस बात की पीड़ा ज़रूर इन लोगों को है।
जी।
दूसरी बात यह है कि बीच बीच में इस तरह की भी खबरें उड़ती हैं कि नए जो चेहरे हैं वो लाए जाएंगे, तो उसको देख के भी ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री को भी ऐसा लगता है कि ऐसा ना हो कि हमारी कुर्सी चली जाए और सिंधिया जी को प्रोजेक्ट कर दिया जाए, क्योंकि राजनीति में कोई बड़ी चीज़ नहीं है किसी को भी, और भारतीय जनता पार्टी में तो ऐसे नए नए प्रयोग होते हैं जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। तो ये ठीक है कि अब चुनाव के दौरान दोनों निश्चित तौर पे अपनी पार्टी को जिताने का प्रयास करेंगे। और शिवराज सिंह ने इस बात पर इस पिछले दिनों स्वीकार भी किया था कि अगर सरकार मेरी आई है तो वो Jyotiraditya Scindia के कारण से ही आई है।
तो उन दोनों के बीच में एक स्थिति तो बनेगी कि वो दोनों मिलके प्रयास करें, लेकिन कांग्रेस भी उसका पूरी तरह से जवाब देने के लिए तत्पर है और उनके और कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी के विधायकों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है।
जी चलिए जी जी जी
इसलिए कांग्रेस भी कमलनाथ के नेतृत्व में पूरी ताकत लगाएगी कि जो 2023 का चुनाव है उसमें एक बार हम पुनः सत्ता में काबिज हो पाएँ।
बिल्कुल। तो टक्कर, जैसा हम कह रहे थे, चैतन्य भट्ट जी उससे इत्तेफाक रखते हैं कि लड़ाई काफ़ी दिलचस्प है, क्योंकि कई पेंचो खम दोनों ही पार्टियों की तरफ से हैं और ये पेंचो खम जो हैं वो इस चुनावी समर को और रोचक बना रहे हैं। अवनीश बुंदेला जी, आपकी टिप्पणी, फिर मैं मुकम्मल बीजेपी की तरफ से उत्तर के लिए दिव्या जी की तरफ चलूंगा। जी।
शरद जी, मुझे तो ऐसा लगता है कि सिंधिया का एग्रेशन तो कांग्रेस से जाते ही खत्म हो गया। कांग्रेस में जब थे तो कहा जाता था एंग्री यंग मैन लीडर हैं देश के, क्योंकि हमने उनको इस तरह से पोषित किया था। कांग्रेस पार्टी ने इस तरह से, मनमोहन सिंह जी की सरकार ने, राहुल जी, सोनिया जी ने उनको इस तरह से मौके दिए थे। अब भाजपा में जाते ही सिंधिया जी को पहली बात तो मुझे नहीं मालूम क्यों, लेकिन उनको विभीषण कहा गया। सिंधिया जी को ये कहना पड़ता है कि टाइगर अभी जिंदा है, तो मतलब उनको अपनी पहचान तराशने के लिए परेशान होना पड़ता है। और सबसे बड़ी मुझे ऐसा लगता है एग्रेशन नहीं है सिंधिया जी में, अब वो खींच बची, फ्रस्ट्रेशन बचा है, वो फ्रस्ट्रेशन वो अपने भाजपा नेताओं पर उतार रहे। और भाजपा और सिंधिया के बीच में आपको याद होगा शरद जी, कई महीनों तक तो मतलब जो सिंधिया समर्थक थे समर्थक कहलाते रहे, भाजपा नेता नहीं कहलाए। आपको याद होगा 2 साल तक सिंधिया जी मंत्री पद नहीं पा पाए, कई महीनों तक मंत्रिमंडल इनके मंत्रियों के कारण रुका रहा, मतलब मंत्रिमंडल गठित नहीं हुआ। और सबसे बड़ी बात, सिंधिया जी को 1.25 लाख से जिस व्यक्ति ने हराया था, केपी यादव उनका नाम है, सांसद हैं वो वर्तमान में, आपको याद होगा शरद जी, जब वो सिंधिया उनके बीच में मतभेद पैदा हुए और वो सिंधिया से उनको परेशानी हुई, तो उन्होंने बीडी शर्मा साहब को पत्र नहीं लिखा, जबकि बीडी शर्मा उनसे सिर्फ 200 किलोमीटर दूर थे, गुना से भोपाल लगभग 200, उनने पत्र लिखा 1000 किलोमीटर दूर नड्डा साहब को। इससे साबित होता है शरद जी कि कहीं ना कहीं सिंधिया जी का एग्रेशन कह लें या फ्रस्ट्रेशन कह लें, वो उनके और भाजपा के लिए बड़ा ही आज की तारीख में एक समस्या बनता जा रहा है। क्योंकि आप समय समय पर देखें कई नेताओं नाराजगी व्यक्त की, कैलाश जी से भी उनकी इक्वेशन क्या हमको याद है, वो उनके घर जाते हैं, कैलाश जी कलकत्ता निकल जाते हैं, सिंधिया जी को उनके बेटे के साथ बैठ के गलबैया भोजन करना पड़ता है। तो ये कई सारी ऐसी बातें शरद जी कि हमको लगता है ये एग्रेशन जो है या ये फ्रस्ट्रेशन जो है वो भाजपा के लिए ज़्यादा तकलीफ दे। और शरद जी, मैं तो आज बड़ा मुझे ये कह लें थोड़ा सा आश्चर्य भी हुआ, लेकिन हाँ चलिए ठीक है, सुकून भी है, या यूँ कहूँगा आज हम गायब हैं, क्योंकि मैं पिछले 2 महीने से लगातार देख रहा हूँ काहे का एग्रेशन, काहे का टेंशन सर, हम तो चारों ओर छाए हैं। 2 महीने का इतिहास निकालूं तो सब जगह कमलनाथ जी के ऊपर चर्चा होती, रोज मैं तो कमलनाथ जी के ऊपर चर्चा करता हूँ टीवी पर बैठ के। आज मतलब इतने समय मुझे लग रहा है चलिए अच्छा है हमको ब्रेक मिल गया, मतलब आज क्या है कम से कम सिंधिया जी शिवराज जी का नंबर तो लग गया शरद जी, तो हम तो कोई टेंशन नहीं मानते इसको, और हम और हम तो साधुवाद देते हैं मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, प्रिंट मीडिया का, कि कम से कम इतना हम मानते हैं कि जब वर्तमान में हमारी सरकार सिर्फ 3 राज्यों में है, 18 साल से विपक्ष में है, मीडिया का साधुवाद कि कम से कम हमको चर्चाओं में जिंदा तो रखते हैं।
कमाल है, कमाल है, कमाल है ये तो जी चलिए जी,
राजनीति में सर जी अभी कुछ समय पहले आपके साथ एक सुर्खियों के ऊपर भी अपन ने चर्चा की थी, तो राजनीति में सुर्खियां बड़ी महत्वपूर्ण होती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन आज आपका कॉन्फिडेंस देखकर मुझे बड़ा अच्छा भी लगा और मुझे लगता अगर आपकी उम्र कुछ ज़्यादा होती तो मुझे राजकुमार भी याद आ गए कि सुनो शरद, तुम एंकर हो, लेकिन हम तुम्हें बता दें कि हम 2 महीने बाद गायब हुए हैं, वरना हम हमेशा ज़ेरे बहस रहे हैं। ये इस अंदाज में आपने बात कही है।
सर आपने अभी कहा था ना, अरे ये तो किस्सा बन गया, कहानी, मुझे याद आया शराबी का डायलॉग अमिताभ जी का, अरे ये तो शेर बन गया।
चलिए चलिए, दिव्या जी सोच रही हैं कि उन्होंने सोच भी लिया है कि क्या जवाब उनको देना है, बस उस जवाब को हमें सुनने की तैयारी करनी है।
<laughs> हाँ ठीक है।
दिव्या जी, आप काफ़ी मुस्कुरा रही हैं कि जैसे कोई प्रतिद्वंदी जो है कोई ऐसी बात कह देता है, कोई अपील ऐसी करता है जिस अपील में विश्वास कम होता है और सिर्फ एक कोशिश होती है इंप्रेशन डालने की, कुछ उस तरह की हंसी थी। बताइए आप क्या कहना चाहती हैं? जी
शरद जी, सबसे पहले तो आपको धन्यवाद। आप मेरे पिताजी के बारे में हर बार इतनी श्रद्धा से चर्चा करते हैं, मैं उसके लिए आपको पुनः धन्यवाद देना चाहूंगी।
जी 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 जी
दूसरी बात मैं आऊंगी, आपने राजकुमार जी को याद करा तो मैं फिर उन्हीं के डायलॉग को आगे लेके जाऊंगी कि जानी जिनके घर कांच के होते हैं <laughs> तो उसी को आगे लेके जाते हैं।
जी <laughs> जी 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 हम्म
तो कांग्रेस के लिए यही कहना चाहूंगी कि जिनके घर कांच के हैं उनको पत्थर नहीं उछालने चाहिए, क्योंकि आप सब इसमें से गुजरे हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, ज्योतिरादित्य जी का निकल जाना कांग्रेस से उनके लिए आज दिन तक नासूर है।
हम्म
वो जख्म है जो शायद वो भरा नहीं, वो जख्म है जो आज तक रिश्ता है, और वो कहीं ना कहीं उनकी टीस जो है वो बार बार उभर कर सामने आती है और वो दिखाई भी देती है।
हम्म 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 जी जी
देखिए, उनकी कथनी और करने के कारण आज उन्होंने वो कद्दावर नेता खोया है।
हम्म हम्म
अभी अभी हमने अवनीत जी को सुना जिसमें उन्होंने ये शब्दों का प्रयोग किया कि हमने उनका पालन पोषण करा था।
जी जी
देखिए, क्या किसी भी एक कद्दावर नेता का पालन पोषण करा जा सकता है और आप उसका दम भरते हो कि हमने उनका करा है?
हम्म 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 हम्म
और यदि आपने करा ही था, बहुत अच्छी बात है, आपने करा ही था, तो फिर आपने इतना अपमान क्यों करा?
जी जी हम्म हम्म हम्म
एक स्थानीय लेवल पर माननीय कमलनाथ जी और digvijay sing जी ने करा तो करा, लेकिन वो दिल्ली भी गए, वहां भी उन्होंने सुनवाई करने की कोशिश करी जहां उनको समय नहीं दिया गया, जहां उनका अपमान हुआ।
जी
हमने उत्तर प्रदेश में भी वो जो ट्रक देखे थे जिसमें तीसरे ट्रक में माननीय ज्योतिरादित्य जी को खड़ा करा गया था, वो सब दृश्य हम सबको याद है, शायद आपको ना याद हो, लेकिन मैं आपको सिर्फ निवेदन करना चाहूंगी, एक जमीनी नेता, एक कद्दावर नेता कांग्रेस खो चुकी है, उसकी टीस आपको होनी चाहिए।
हम्म
और हमें गर्व है कि ऐसा जमीन का नेता, ऐसा शेर हमारे पास है।
हम्म जी
देखिए, एक था टाइगर जो बात थी, वो टाइगर तो एक डायलॉग आपने भी कर लिया, हमने भी कर लिया, लेकिन आज जो उन्होंने दहाड़ा है वो सुनने लायक भाषण था।
जी जी
तो वो जो आपने कहा कि जो एक जो भाषण होता है, वक्तृत्व कला होती है, वो वक्तृत्व कला उनमें भरपूर है और उसका प्रदर्शन हमने देखा।
जी जी
शब्दों का चयन बड़ा इंटरेस्टिंग था।
जी हाँ।
तो देखिए, आप अगर जनता के बीच में जाके उनके कनेक्ट के साथ अगर खड़े होंगे तो फिर तो जनता आपके साथ होगी ही, ये तो तय बात है।
चलिए अवनीश जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे बीच में। जी हाँ जी, इरशाद बोलिए।
सर एक शेर मैं भी कर दूं सर। हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहां दम था, हमारी कश्ती थी वहां डूबी जहां पानी। मतलब सिंधिया जी गद्दार नहीं कहें। सबसे बड़ी बात सर जी, आप देखें आज भी उनने कहा सड़क पर उतरने की बात, 2019 से सड़क पर उतरने की बात कहा, आज तक क्यों नहीं उतरे? आज भी कह रहे मैं सड़क पर उतर जाऊंगा जनता के लिए, ना तब उतरे थे सर ना आज उतरे हैं। और मैं तो साफ कहता हूं, कोई भी राजनेता होता है, पार्टी उसकी मां होती है। हर पार्टी अपने नेता को, शिवराज जी को भाजपा ने पोषित नहीं किया क्या? क्या कोई भी, चाहे मोदी जी हो, हर पार्टी अपने नेता को बच्चे की तरह पोषित करती, इसमें कोई गलत नहीं है।
चलिए जी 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 जी
और सिंधिया जी को जितना सम्मान कांग्रेस में मिला है दिव्या जी, उतना भाजपा में तो उसका 10% भी नहीं मिला। हमारे यहाँ जो जो उनने कम उम्र में पद पाए हैं ना, भाजपा में उससे अभी 10% भी नहीं पाए। मैं बड़े विनम्रतापूर्वक कहूंगा आपसे।
दिव्या जी आप बोल लीजिए, आप भी जी बोल लीजिए। जी दिव्या जी जी
जी शरद जी, मेरा निवेदन ये था, देखिए कि एक परिवार के साथ पनपी, जन्मी, पली बढ़ी कांग्रेस
जी
अपने नेताओं को सहेज नहीं पाई है, इसीलिए छिटक छिटक कर इतने लोग, और आज हम देखें कितने बड़े बड़े नेता कांग्रेस से छिटक गए और उस सब के बावजूद अब दम भर रहे हैं कि कांग्रेस ने सबका पालन पोषण करा है।
जी
आप एक से एक नाम की फेहरिस्त निकाल सकते हैं जो आपके साथ ताउम्र आपके साथ रहे, उन नेताओं को आपने खो दिया है।
दिव्या जी 27 साल शिवसेना आपके साथ रही, आपने क्यों उनकी पार्टी तोड़ी? चलिए कांग्रेस छोड़िए, आपने ऐसा कौन सा राजनीतिक दल छोड़ा इस देश में जो आपने ना तोड़ा हो, जिसके नेता ना छिटके हो?
चलिए, इस पे ये आज का मुद्दा नहीं है, ये आज का मुद्दा नहीं है।
आप वो मुद्दा नहीं है, मैं
नहीं, वही बात
हाँ,
अलग से उस बात पर डिबेट करूंगी,
सर जी, ये एक ट्रेंड सेट करने की कोशिश करती भारतीय जनता पार्टी,
इस पर अलग से बात कभी कर लेंगे।
मैं अलग से उस बात पर डिबेट कर सकती हूँ, लेकिन
जो कि गलत है।
मैं चैतन्य भट्ट जी की तरफ चलता हूँ।
आज वो मुद्दा नहीं है।
चैतन्य जी, जो बीजेपी की तरफ से दिव्या जी का कहना है, ये सवाल कांग्रेस के भीतर तो है ही कि ठीक है, आप लाख बात ये कह लीजिए कि नेता हमारे यहाँ से जा रहे हैं तो उसमें आपका आरोप कांग्रेस का है कि पद लिप्सा है, प्रलोभन है, लेकिन ऐसे भी ढेरों नेता हैं जो कांग्रेस में अभी भी मौजूद हैं, बहुत सीनियर लीडर हैं, और कुछ के बारे में मध्य प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो उनके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि वो उनको ठीक से समायोजन नहीं मिला है। लेकिन फिर भी ये बात सही है कि अगर आप नेताओं से बात करते हैं, शायद उन नेताओं से सिंधिया जी वाली गलती नहीं बरती गई है जो सिंधिया जी के साथ बरती गई, ये एक अलग विषय है। लेकिन मैं पूरे वक्तृत्व को देख रहा था अवनीश जी के, तो वो सिंधिया जी पर ही टिका था। यानी कांग्रेस के मन में सिंधिया जी एक गहरी पीड़ा के रूप में तो विद्यमान हैं और रहेंगे, क्योंकि इस चुनाव में सिंधिया जी की कमी कांग्रेस को निश्चित तौर पर खलेगी, क्योंकि एक फायर ब्रांड स्पीकर, एक स्टार पर्सनैलिटी के नेता का जिस तरह से दौरा, क्योंकि उम्र भी उनके साथ है, जितनी तेजी से वो ये सब कर लेते थे, तो अपनी ताकत से ज्यादा वो सिंधिया जी के व्यक्तित्व पर केंद्रित रहे। जी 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 चैतन्य जी, आप सुन पाए मुझे? मुझे लगता है मेरी आवाज उन तक नहीं पहुंची। अवनीश जी आप ही जवाब दे दीजिए, फिर मैं इस सवाल को ले चलूंगा उनकी तरफ।
जी जी
जी।
देखिए सर, हमने कभी ये नहीं कहा, हम तो साफ कहते हैं, कमलनाथ जी बार बार कहते हैं हम लोगों से कि हमारा मुकाबला शिवराज सरकार से नहीं, भाजपा के संगठन से। और इस बात को हम सदैव स्वीकार करते हैं कि हमारा मुकाबला संगठन, तो भाजपा का संगठन हमसे मजबूत है शरद जी। और ये बात भी आपको मानना पड़ेगी, कमलनाथ जी के प्रदेश अध्यक्ष रहने पर निरंतर कांग्रेस के संगठन, मतलब आप देखें बूथ स्तर से लेके मतलब पूरे प्रदेश संगठन तक उसको दुरुस्त किया गया है। और हम ये मानते हैं यही कारण है शरद जी कि जहां हम जीरो पर थे, सिफर पर थे, आप देखें वहां आज हम हमारे 5 महापौर, वही सिंधिया जी का गढ़ जहां से हम 2 महापौर जीत के लाते हैं, सिंधिया जी का जहां घर है वहां का वार्ड हार जाते हैं, वो विधानसभा हार जाते हैं। और सबसे बड़ी बात शरद जी, सिंधिया जी के ही मंत्री की हों की अगर मैं बात करूं तो प्रद्युमन सिंह तोमर बिना चप्पलों के घूमते हैं, उनकी कुछ वो कसम रहती है कि अगर बिजली ऐसा कुछ सफाई नहीं हुई या बिजली नहीं जुड़ी, तो ये सारी चीज़ें बताते हैं कहीं ना कहीं भाजपा में सिंधिया। और साथ में आपको याद होगा महेंद्र सिसोदिया के जी के भी बयान बीच में, तब जी इससे कुछ ना कुछ साबित होता है कि गहरी रार है।
चलिए, भट्ट साहब हमारे साथ जुड़ गए हैं। जी जी, मैं लौटूंगा आपकी तरफ। भट्ट साहब, आप जो सवाल नहीं सुन पाए वो सवाल ये था कि कांग्रेस पूरे, जब भी सिंधिया जी का जिक्र होता है तो वो ऐसा लगता है कि कोई दुखती रग पे हाथ रख दिया गया, जो बहुत स्वाभाविक है, क्योंकि सिंधिया जी जिस तरह की लीडरशिप थे, राहुल गांधी जी के दाहिने हाथ रहे, मध्य प्रदेश के 2018 के इलेक्शन में सरकार बनाने में लगभग लगभग बराबर के भागीदार माने गए। अब उनका छिटकना, बीजेपी में जाना, क्योंकि पूरे समय सिंधिया जी पर ही बात होती रही और सिंधिया जी जिस तरह अब कांग्रेस पर बरस रहे हैं, तो ये चीज और कांग्रेस को चुभेगी। किस तरह देखते हैं आप इसको? जी, कितना नुकसान कांग्रेस के लिए? जी जी जी
नहीं देखिए शरद जी, वो तो
जी
देखिए शरद जी, वो तो बहुत बड़ी दुखती रग है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि एक बहुत लंबे अरसे के बाद किसी तरह से कांग्रेस की सरकार सत्ता में आई थी और 1-1.5 साल 15 महीने सरकार चली और उसके बाद सिंधिया जी के रुख बदलने के कारण वो सरकार गिर गई।
हम्म हम्म हम्म
नहीं तो 5 साल तक भारतीय जनता पार्टी को विपक्ष में बैठना पड़ता।
हम्म
तो वो तो उनके लिए बहुत पीड़ादायक है कि जिस व्यक्ति पर पूरी जिम्मेदारी थी सरकार बनाने की और उनको चुनाव प्रचार का प्रमुख बनाया भी गया था, वो जब दूसरी पार्टी में चला गया तो उनकी सत्ता चली गई।
हम्म
लेकिन अब चूंकि वो जा चुके हैं इसलिए कहीं ना कहीं गाहे बगाहे वो पीड़ा उनकी सामने आती है और वो बयानों के माध्यम से आपको दिखाई भी देता है कि सिंधिया पे किस प्रकार का आक्रमण होता है।
हम्म हम्म
लेकिन जहाँ तक मेरा जो आकलन है कि भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं या जो दूसरे नेता हैं वो अभी भी अंदर से सिंधिया जी को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि उनके आने से जो पुराने कार्यकर्ता हैं या जो नेता हैं उनकी स्थिति कमज़ोर हुई है।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म
तो कहीं ना कहीं ये बात उनके मन में लगती है कि अगर सिंधिया जी, ये बात ठीक है कि सरकार बनी है और जब सरकार बन जाती है तो उनके काम होते हैं, सत्ता मिल जाना बड़ी बात होती है, लेकिन फिर भी अगर सिंधिया जी इस तरह से अपना गर्जना कर रहे हैं कि अब सिंधिया जी और शिवराज सिंह चौहान दोनों मैदान में हैं और कांग्रेस का फट्टा साफ कर देंगे, तो अब ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि अभी तो 7-8 महीने हैं, इसमें राजनीति क्या करवट लेती है, क्या स्थिति बनती हैं, जनता विकास यात्राओं में किस तरह से लोगों से फीडबैक लिया जा रहा है और उसमें वो जनता उनसे क्या सवाल कर रही है, ये भी देखना होगा।
जी हाँ, जी हाँ,
क्योंकि घोषणाएं तो बहुत होती हैं, लेकिन उस घोषणाओं का फ़ायदा जनता को मिला कि नहीं मिला।
जी
दूसरा, कांग्रेस ने जो एक पुरानी पेंशन का एक शगुफा छोड़ा है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के पक्ष में जाता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि ये बहुत लंबे समय से मांग चली आ रही है कि पुरानी पेंशन योजना मध्य प्रदेश में भी लागू की जाए।
जी, बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल जी जी।
और कांग्रेस के जो अभी जी
मैं एक जाते जाते एक क्विक रिएक्शन ले लेता हूं दिव्या जी का। जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा, कई मसले भी हैं और आपने बहुत महत्वपूर्ण बात की।
जी
दिव्या जी, बहुत संक्षेप में जानना चाहूँगा, चाय या कॉफ़ी तभी अच्छी बनती है जब चाय, शक्कर, दूध या कॉफ़ी, इन सब का एक बहुत ही आदर्श समन्वय होता है। बड़ी बड़ी बातें निश्चित तौर पर जो सिंधिया जी के नेतृत्व में कांग्रेस से आने वाले नेताओं का एक बड़ा सेगमेंट रहा, बीजेपी ने उसको बहुत हृदय से स्वीकारने की बात कही और स्वीकारा भी। लेकिन ये फिर भी हम देख रहे हैं कि इस बार बीजेपी में समन्वय के सिंधिया जी के साथ मुझे बेहतर दिखते हैं, और भीतर भीतर वो जो समन्वय बीजेपी का अपनों से अपना समन्वय है उसमें चुनौती अधिक दिखती है। तो आपकी सफलता का दारोमदार पर्यवेक्षक ऑब्जर्वर्स मानते हैं कि आपके भीतरी समन्वय पर बहुत अधिक है। जी
शरद जी, भारतीय जनता पार्टी की खूबसूरती यही है। माननीय चैतन्य जी ने जैसे कहा कि यहाँ पर अनुशासन का एक बहुत बड़ा एक विषय रहता है।
जी जी
संगठन सर्वोपरि है, व्यक्ति विशेष सर्वोपरि नहीं है। जो कुछ होता है अंदर अंदर होता है और उसका कहीं पे भी ऊपर सतह पे कहीं पे भी जब पार्टी चुनाव के लिए जाएगी तो अपने पूरे संगठन के साथ, तैयारी के साथ, विश्लेषण के साथ तब उसके साथ जाएगी।
जी
कहीं पे भी ये नहीं होगा कि आप, मैं, मेरा, जो कांग्रेस का एक चरित्र है कि सिर्फ देखिए आज जो उन्होंने लिस्ट जारी करी या कल जो जारी हुई, आपने वो लिस्ट देखी, वो लिस्ट इतनी हास्यास्पद लिस्ट है।
जी
बड़े-बड़े लोगों को आपने छोड़ दिया, अपने-अपने लोगों को आपने रख लिया। ये जो कांग्रेस की जो एक नीति है, क्या वो इस सब के बावजूद उंगली उठा सकते हैं? क्या वो मादा रखते हैं कि वो उंगली उठाए? जिनके पास इतने पावर सेंटर्स बने हुए हों, इतने डिवीजन सब डिविजन्स बने हुए हों, क्या वो दूसरों पर उंगली उठा सकते हैं? थोड़ी सी बात मेरे।
लेकिन दिव्या जी, ये चुनौती आपके लिए भी है, क्योंकि बीजेपी के लिए भी अब ये कहा जा रहा है कि इतने इतने आकांक्षी कार्यकर्ताओं का हुजूम है, आप किस किस को जगह दे पाएंगे, किस किस नेता के समर्थक को जगह दे पाएंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। बहरहाल अब वक्त की कमी है, लेकिन ये सही है कि बीजेपी का अनुशासन उसके लिए संजीवनी होता है और कांग्रेस के लिए उसकी जमी जमाई तमाम बिसात पर सिर्फ ये गुटबाजी, और गुटबाजी से अधिक गुटबाजी तो सभी दलों में है, लेकिन गुटबाजी से अधिक अधिक मुखर होकर पार्टी की रीति नीति पर अपने समर्थकों के साथ सवाल खड़ा करना कांग्रेस के लिए चुनौती बनता है। देखना है कि इस बीमारी पर इस बार दोनों दलों में से कौन सबसे बेहतर तरीके से काबू पा सकता है। पड़ला बीजेपी का बेहिचक भारी है, लेकिन कांग्रेस भी पीछे नहीं है, क्योंकि उसने अतीत में ये बताया है कि अपनी गलतियों से वो काफ़ी तेजी से सीख रही है। लेकिन जो बेहतर तरीके से अपनी गलतियों को देखेगा, माइक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशन करेगा और उसे सुधारेगा, निश्चित तौर पर वो विजय पथ पर भी आगे बढ़ेगा। बहुत शुक्रिया चैतन्य जी, धन्यवाद दिव्या जी, धन्यवाद अवनीश जी। बने रहिए बंसल न्यूज़ पर। आगे देखिए छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा, ईडी की लड़ाई संपत्ति पर आई। नमस्कार।